Welcome to exam तक। आज है 19 सितंबर और 19 सितंबर और 18 सितंबर के जो भी इंपॉर्टेंट Current Affairs होंगे वो हम लोग इस वीडियो में करेंगे। 18 सितंबर को हमारा Current Affairs का वीडियो नहीं आया था, लेकिन उसके सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है हम लोग इस वीडियो में करेंगे। सो आप लोग आज के इस वीडियो को तो कम्प्लीटली ध्यान से लास्ट तक देखना, बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन मिलेंगे जो डायरेक्ट एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। फर्स्ट क्वेश्चन कौन सा है? एंड फर्स्ट क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, आजकल बहुत शॉकिंग में है और आजकल बहुत ट्रेंड में है, रिजाइग्नेशन, ठीक है ना। रिज़ाइन आजकल बहुत ज़्यादा दे रहे हैं और यहाँ पर हाल ही में नया नाम जुड़ चुका है पंजाब के सीएम कैप्टन अमरिंदर सिंह साहब का। ये देख सकते हैं कैप्टन अमरिंदर सिंह साहब, जिन्होंने कल जो है इस्तीफ़ा दे दिया अपने पद से। तो पंजाब यहाँ पर इंपॉर्टेंट याद रखना है, इन्होंने जो है यहाँ पर अपना इस्तीफ़ा दे दिया है। अगर बात की ये कांग्रेस पार्टी से थे, 80 सीटें थी यहाँ पर कांग्रेस की, लेकिन इनसे जो है कुछ न कुछ विवाद हमेशा रहता था और मेन विवाद था नवजोत सिंह सिद्धू का इनके साथ, ये हमेशा से ही रहा है और अभी जो है इन्होंने फाइनली इस्तीफ़ा दे दिया है। अभी कौन नए मुख्यमंत्री बनते हैं, जाखड़ बनते हैं या सिद्धू बनते हैं, वो अभी आने वाले एक दो दिन में पता चल जाएगा। कांग्रेस का ही बनेगा, इसमें कोई ऐसी बात नहीं है। और आने वाले छः महीने में आपको पता होगा उत्तर प्रदेश के साथ पंजाब में भी यहाँ पर इलेक्शन होने वाले हैं। तो यहाँ पर इलेक्शन से जस्ट पहले ये इस्तीफ़ा देना काफ़ी बड़ी बात है, इंपॉर्टेंट याद रखना आपको। पंजाब के सीएम अभी जो है कैप्टन अमरिंदर सिंह नहीं है। अब मैं आपको बता दूं, पिछले अगर बात की जाए महीने दो तीन महीने से बहुत सारे राज्यों के राज्यपाल चेंज हो चुके हैं एंड बहुत सारे अगर बात की जाए तो सीएम भी चेंज हो चुके हैं। सो दो पर्टिकुलर वीडियो बनाऊंगा exam tak 2.0 पर, उस चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना 2.0 को। वहाँ पर राज्यपाल और मुख्यमंत्री दोनों के बारे में मैं आपको डिटेल में बताऊँगा, अभी जो भी रिसेंटली बने हुए हैं सितंबर 2021 तक। बाकी अभी जो है काफ़ी सारे चेंज हो चुके हैं जिसमें नया नाम है पंजाब का। पंजाब की अगर बात की जाए बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, मैं आपको जो भी है बताऊँगा। कैपिटल तो जाहिर सी बात है चंडीगढ़ है यहाँ की, ठीक है ना। तेईस जिले हैं यहाँ पर और तेईसवां नया कौन सा है, मलेरकोटला जो है ना, ये नया जिला बनाया गया, इंपॉर्टेंट याद रखना, ठीक है ना। तो मलेरकोटला नया जिला बनाया गया तेईसवां। इसके अलावा अगर बात की जाए मोहाली में एक हॉकी स्टेडियम जिसका नाम बदलकर Balvir Singh senior hockey stadium किया गया, वो भी आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है। एंड इसके अलावा ये आपको पंजाब के बारे में याद रखना है, तेईस डिस्ट्रिक्ट है एंड ये सब आपको याद रखना है, ठीक है ना। तो ये अभी पंजाब के सीएम ने इस्तीफा दे दिया है, एक दो दिन में जो है पंजाब के नए राज्यपाल भी मतलब जो है नए सीएम बन जाएंगे। अच्छा, पंजाब के हाल ही में नए राज्यपाल बने, कौन बने? बनवारी लाल पुरोहित बने हैं, जो कि तमिलनाडु के थे ना। बनवारी लाल पुरोहित अब पंजाब के हैं, ये याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट। तो तमिलनाडु के कौन है? तमिलनाडु के आर एन रवि हैं, इंपॉर्टेंट याद रखना। उत्तराखंड के नए राज्यपाल कौन बने हैं? गुरमीत सिंह बने हैं उत्तराखंड के नए राज्यपाल, ये भी आपको इंपॉर्टेंट याद रखना। तो सीएम भी चेंज हुए। गुज-, गुजरात के कौन बने हैं? अभी जो है भूपेंद्र पटेल बने, अभी विजेंद्र रूपाणी नहीं है, भूपेंद्र पटेल जो है गुजरात के नए सीएम हैं। उत्तराखंड के तो पुष्कर सिंह धामी है। कर्नाटक के कौन है? कर्नाटक के हैं अगर बात की जाए यहाँ पर जो है सोमानी ऐसा कुछ नाम है, अभी जो है मुझे याद नहीं आ रहा है, ठीक है ना। तो ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है। नेक्स्ट अगर बात की जाए यहाँ पर जो है आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, अगर आप आने वाले टाइम में एमटीएस या जीडी का एग्जाम देने वाले हैं, बहुत ही अच्छी टेस्ट सीरीज आप लोगों के लिए जो है लिमिटेड टाइम के लिए बहुत ही बेस्ट टेस्ट सीरीज है। वैसे तो 299 की ये टेस्ट सीरीज है, लेकिन जब आप EXAMTAK50 कोड यूज करोगे तो 149 में टेस्ट सीरीज आपको मिल जाएगी। बहुत ही बेस्ट रेट पर आपको ये टेस्ट सीरीज मिलेगी। अगर आप लोग बाय करना चाहते हैं तो must buy it now, because ये जो है सबसे बेस्ट टाइम है। अभी जो है SSC जीडी के लिए एक से डेढ़ महीना बचा है, तो आप लोग ज़रूर से इसको ट्राई ज़रूर से कर लेना। लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। कोड EXAMTAK50 यूज करना। Pariksha App है जिसको 1 मिलियन से भी ज़्यादा स्टूडेंट्स डाउनलोड कर चुके हैं। सो ये काफ़ी ट्रस्टेबल ऐप है एंड यहाँ से आप लोग टेस्ट सीरीज को बाय कर सकते हैं। साथ में आपको डेली क्विजेज वगैरह भी यहाँ पर जो है मिलती रहेगी। नेक्स्ट अगर बात की जाए यहाँ पर जो है सेकंड क्वेश्चन, एंड मैं आपको बता दूं न सिर्फ फर्स्ट क्वेश्चन, बहुत सारे क्वेश्चन आज इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट क्वेश्चन तो जस्ट एक इन्फॉर्मेशन था कि पंजाब के सीएम ने इस्तीफा दे दिया है, अभी जो नई सीएम बनेंगे वो भी बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे। यहाँ पर अगर बात की जाए सेकंड क्वेश्चन, हाल ही में किन तीन देशों ने नया समूह बनाया ऑकस। अब ये ऑकस कौन सा नया समूह बना लिया या पहले से कम थे क्या, तो ये नया बना लिया। ऑकस का मतलब क्या होगा, ऑस्ट्रेलिया, यूके और यूएस, इन तीन देशों ने त्रिपक्षीय एक सामरिक अगर बात की जाए ये संगठन बनाया, सामरिक यानी कि सेना से संबंधित, मिलिट्री से संबंधित। तो ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है। Australia, US, UK, all of these जो है बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन होगा। ये आपको बहुत इंपॉर्टेंट याद रखना। हाल ही में जो है ये बनाया है एंड इस बनाने के कारण जो है काफ़ी कुछ विवाद भी हुआ है, इसीलिए ये ग्रुप ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट रह जाता है। फ्रांस जो एक्चुअल में जो है फ्रांस ऑस्ट्रेलिया एंड यूएस पे काफ़ी नाराज़ हो चुका है इस बात पर। अच्छा, फ्रांस क्यों नाराज़ हुआ भाई, इन तीनों ने समूह बनाया तो क्योंकि ऑस्ट्रेलिया जो है एक अगर, अगर बात करें, ऑस्ट्रेलिया अपनी सबमरीन डील बनाने वाला था विद द फ्रांस, ठीक है ना। तो फ्रांस के साथ जो है 70 से 80 बिलियन डॉलर की जो है ये एक सबमरीन की डील जो है पैक्ट करने वाला था, लेकिन वो जो है अभी ये डील जो है फ्रांस के साथ नहीं करके यूके और यूएस के साथ कर रहा है इस समूह के तहत। सो इसीलिए यहाँ पर फ्रांस बहुत ज़्यादा नाराज़ हो चुका है। फ्रांस ने अपने एम्बेसडर तक वापस बुला लिए हैं ऑस्ट्रेलिया और यूएस से। सो ये आप लोग सोच सकते हैं कितने रिलेशन ख़राब हो जाते हैं जब एम्बेसडर वापस आ जाते हैं दूसरे देश से अपने देश में, ठीक है ना। तो ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखना इन तीनों ही संगठन का है। अच्छा, इन तीनों संगठन के जो है स्टेट्स ऑफ हेड याद रखना है। ऑस्ट्रेलिया के कौन है, ऑस्ट्रेलिया के स्कॉट मॉरिसन, इंपॉर्टेंट याद रखना है, स्कॉट मॉरिसन है। एंड यूएस के तो कौन है, जॉय बाइडन है, ब्लंडर मैन है, ठीक है ना। तो बहुत ज़्यादा ब्लंडर कर दिया अफगानिस्तान के बाद ये, और नया कर दिया कि फ्रांस को जो है अब मतलब एकदम काफ़ी कुछ विवाद कर दिया। और यूके की अगर बात करें तो बोरिस जॉनसन है, ठीक है ना, ये भी अपनी थर्ड मैरिज कर चुके हैं बोरिस जॉनसन। तीनों ही ब्लंडर मैन मिलकर पता नहीं क्या कर लिया। तो बोरिस जॉनसन भी आपको याद रखना है। इन तीनों की कैपिटल क्या है? ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल मिलेगी आपको कैनबरा, इंपॉर्टेंट याद रखना। यूएस की वॉशिंगटन डीसी जो पोटोमैक नदी के किनारे, एंड यूके की मिलेगी आपको लंदन जो कि है थेम्स नदी के किनारे। सो ये तीनों की तीनों आपको कैपिटल एंड यहाँ के जो है पीएम राष्ट्रपति जो है ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखने हैं। अच्छा, यूके की करेंसी मिलेगी आपको पाउंड स्टार्लिंग, ठीक है ना। तो यूके की तो पाउंड स्टार्लिंग है एंड इन दोनों की जो है डॉलर है, ठीक है ना। ये भी आपको थोड़ा सा इंपॉर्टेंट याद रखना है। नेक्स्ट अगर बात की जाए यहाँ पर जो है थर्ड क्वेश्चन की, अब क्वेश्चन सीरियल वाइज मैंने नहीं डाले मतलब जो है, लेकिन इंपॉर्टेंट वाइज मैंने ज़रूर से डाले। एससीओ का 21वां शिखर सम्मेलन कहाँ पर आयोजित हुआ है? बहुत इंपॉर्टेंट है। एससीओ का ट्वेंटी फर्स्ट समिट जो है ये कहाँ पर हुआ है और ये चौथा समिट होगा जिसमें भारत प्रॉपर इसके जो है फुल फ्लैश्ड मेंबर के तौर पर भारत हिस्सा ले रहा है। 2017 में आपको पता होगा भारत और पाकिस्तान दोनों ही जो है इस समूह में शामिल हुए थे। पहले ऑब्जर्वर कंट्री थे, अभी जो है शामिल हो चुके हैं टोटली। और नरेंद्र मोदी जी ने जो है वर्चुअली रूप से इसमें अपना भाषण दिया, जबकि भारत के जो विदेश मंत्री हैं एस जयशंकर साहब वो गए हुए हैं वहाँ पर फिजिकली रूप से प्रेजेंट होने के लिए। कहाँ पर होगा अभी मैं आपको बताता हूँ, ठीक है ना। तो ये आपको इतना इंपॉर्टेंट याद रखना है SCO Summit के बारे में। पहले एससीओ के बारे में जान लीजिए, फिर ये समिट के बारे में तो जान ही लेंगे कि कहाँ पर हुआ है। SCO Summit अगर बात की जाए, ये एक तो पहली बार हुआ है 2021 में जो हाइब्रिड रूप से हुआ है। हाइब्रिड मतलब कि कुछ देशों के प्रतिनिधि वहाँ पर मौजूद हैं और कुछ देशों के प्रतिनिधि जो हैं ऑनलाइन रूप से भी वहाँ पर आ रहे हैं। तो ये एससीओ का जो है फर्स्ट हाइब्रिड समिट था और चौथा समिट था जिसमें भारत ने हिस्सा लिया। टोटल इक्कीसवां शिखर सम्मेलन था। अगर एससीओ की बात की जाए तो एससीओ का हेडक्वार्टर मिलेगा आपको बीजिंग में। वैसे इसकी फुल फॉर्म तो मिलेगी शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन, लेकिन हेडक्वार्टर्स मिलेगा आपको बीजिंग में, इंपॉर्टेंट याद रखना। इसके अलावा स्थापना हुई थी 2001 में, इंपॉर्टेंट याद रखना है। इसके काफ़ी सारे मिलिट्री एक्सरसाइज वगैरह भी होती हैं एससीओ की। एंड एससीओ में देश कौन से मिलेंगे, तो देश आपको इस तरह से याद रखना है। दो देश तो इंपॉर्टेंट है याद रखना है, रशिया एंड चाइना, ठीक है ना। तो रशिया एंड चाइना तो याद रखे। अब दो देश इंडिया और पाकिस्तान ले लो, इंडिया पाकिस्तान भी है यहाँ पर, तो इंडिया और पाक भी है। फिर चार देश सेंट्रल एशिया वाले जो स्थान स्थान वाला ना, उज्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान, किर्गिस्तान और कजाकिस्तान, ये चार देश और ले लो। तो इस तरह से ये हो जाएंगे कंप्लीटली, आपको इंपॉर्टेंट याद रखना। अभी ये जो सम्मेलन हुआ ना, ये हुआ है दुशांबे जो कि है ताजिकिस्तान की कैपिटल, बिल्कुल बहुत इंपॉर्टेंट नहीं मोस्ट इंपॉर्टेंट याद रखना है, दुशांबे ताजिकिस्तान। अच्छा, हाल ही में काफ़ी कुछ समिट्स वगैरह हुए हैं। क्वाड का समिट होने वाला यूएस में 24 सितंबर को, वो आपको याद रखना, चार देश हैं। इसके अलावा ब्रिक्स का समिट हुआ है जिसमें इंडिया ने अध्यक्षता की है, यहाँ पर भी आपको चाइना रशिया भी मिलेंगे, इंडिया भी मिलेंगे। तो ब्रिक्स का समिट जो है अभी इंडिया में हुआ है। ये एससीओ का समिट अभी दुशांबे ताजिकिस्तान में होगा, क्वाड का समिट यूएस में होगा। वैसे डेडिकेटेडली वीडियो बनाने का भी मेरी काफ़ी इच्छा है, आने वाला टाइम में बनाऊंगा। अभी थोड़ा सा बिजी चल रहा था, इस कारण से दूसरे कोई भी वीडियो नहीं बना रहा था। बाकी 2.0 पर छोटे वीडियो बड़े वीडियो, वहाँ पर अच्छे वीडियो ही आएंगे, नॉलेजेबल वीडियो आएंगे। सब्सक्राइब मस्ट कर लेना।
अब चार देश जो है ना सेंट्रल एशिया वाले जो SCO के पार्ट तो हैं, लेकिन इनकी कैपिटल याद रखने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है। तो ऐसे याद रखिए उज्बेकिस्तान की कैपिटल क्या ताशकंद समझौता हुआ था, वैसे याद रखो उज्बेकिस्तान की कैपिटल ताशकंद है। बार बार आपको जो है अच्छे से लॉजिक वाइज बैठाना पड़ेगा, रिवीजन करना पड़ेगा ताकि आपको इनकी कैपिटल मिलेगी, क्योंकि एग्जामिनर इनकी कैपिटल बहुत पूछते हैं। दुशांबे ताजिकिस्तान आपको याद रखना है, बिश्केक है किर्गिस्तान की, नूर सुल्तान मिलेगा आपको कजाकिस्तान की। चारों ही चारों देश जो है सेंट्रल एशिया का है। कजाकिस्तान जो है एशिया में ही है मेनली, लेकिन कुछ जो थोड़ा सा हिस्सा है वो इसका यूरोप में भी आ जाता है, तो ट्रांस कॉन्टिनेंट हो गया ये भी। इसके अलावा रशिया भी एशिया एंड यूरोप में आता है, टर्की भी आता है, कुछ हद तक जॉर्जिया अजरबैजान उनका भी कह सकते हैं, लेकिन ये तीन देश तो इंपॉर्टेंट याद रखना है जो कि एशिया एंड यूरोप दोनों में आते हैं। कजाकिस्तान सबसे बड़ा लैंड लॉक्ड कंट्री है, यानी कि इसके जो है चारों ओर अगर बात की जाए तो लैंड लॉक्ड है, सबसे बड़ा है। तो ये भी आपको अब इतना डिटेल आपको याद रखनी है। ये अभी कहाँ पर हुआ था समिट? दुशांबे ताजिकिस्तान में हुआ था। अच्छा, यहाँ पर जो है बाकी तो किसी की याद रखो या न रखो, बैठक में ताजिकिस्तान के जो राष्ट्रपति है एमोमली रहमान, इन्होंने अध्यक्षता की। तो ताजिकिस्तान के राष्ट्रपति याद रख लेना एमोमली रहमान जो है इन्होंने अध्यक्षता की थी। बाकी रशिया के तो आपको पता है व्लादिमीर पुतिन है, चाइना के शी जिनपिंग है, पाकिस्तान के प्रधानमंत्री कौन है इमरान खान है। बाकी इन देशों के ज़्यादा याद रखने की जरूरत है नहीं, जो देश चर्चा में रहते हैं उनके फिर याद रखना है। तो एमोमली रहमान जो है इन्होंने अध्यक्षता की है SCO Summit की, सो इसलिए इनका नाम याद रखना है। नेक्स्ट अगर बात की जाए, बहुत ही शॉकिंग न्यूज है, आप सभी लोगों को शायद काफ़ी लोगों को तो पता भी होगा, विराट कोहली ने किस फॉर्मेट में कप्तानी छोड़ने का फैसला किया है। तो अभी जो टी ट्वेंटी फॉर्मेट है उसमें विराट कोहली ने कह लिया है कि वो एज अ बैट्समैन ही खेलेंगे, अभी वो जो है टी ट्वेंटी में कैप्टनसी नहीं करेंगे। इसका मेजर रीज़न है कि वो जो है ओडीआई एंड टेस्ट मैचेस पर जो है प्रॉपरली फोकस करना चाहते हैं, ऐसा उन्होंने ट्विटर पर जो है जानकारी दी है ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पर अपने। सो टी ट्वेंटी में विराट कोहली ने कप्तानी छोड़ने का फैसला किया है, ये क्वेश्चन आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है। अच्छा, वो कब कप्तानी छोड़ेंगे? I mean मतलब अगले महीने तो जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप है, तो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप वो पूरा करवाएंगे एज ए कैप्टन। तो विराट कोहली के लिए ये जो है बड़ा मौका है, लास्ट मौका भी है टी ट्वेंटी में कि वो जो है अपना कप जो है वापस लेकर आए, मतलब कप जीत कर ही आए और कैप्टनसी छोड़े, बहुत ही अच्छा होगा उनके लिए। तो हम लोग सभी लोग आशा करेंगे इंडिया यहाँ पर टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीते, जो यूएई एंड ओमान में होने वाला है। सो ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के बाद क्या करेंगे, विराट कोहली टी ट्वेंटी में खेलते तो रहेंगे, कैप्टन नहीं रहेंगे, कैप्टन बन जाएंगे शायद मोस्ट प्रोबेबली रोहित शर्मा। तो इस तरह से ये चलने वाला है, बाकी ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं आने वाला है। ओडीआई टेस्ट में वही अभी कैप्टन रहने वाले हैं, अभी वो जो है काफ़ी टाइम तक तो वो खेलेंगे, एटलीस्ट दो हज़ार तेईस, चौबीस, पच्चीस तक तो, ठीक है ना। अब नेक्स्ट अगर बात की जाए एक पुस्तक से संबंधित क्वेश्चन है, और ये बुक्स एंड ऑथर्स वाला तो मैंने आपको बता ही दिया, SSC का one of the most favourite question है। हाल ही में किसकी पुस्तक है translating my self and others, ये है translating my self and others, मतलब ये पुस्तक किसकी है, ये है झुम्पा लाहिड़ी की। ये अमेरिकी लेखक हैं, इनकी काफ़ी सारी पुस्तकें हैं जिसमें रिसेंटली आई है translating myself and ऑथर्स। हालांकि ये प्रकाशित होगी 2022 की स्टार्टिंग में, लेकिन इस बुक का नाम जो है रिलीज हो चुका है, सो इंपॉर्टेंट याद रखना, translating myself and others, ये झुम्पा लाहिड़ी की पुस्तक है। वैसे वीर सांघवी जो इंडियन पत्रकार हैं, उनकी हाल ही में पुस्तक आई थी the rude life. अपने जो सुब्रमण्यम स्वामी जी हैं उनकी भी terrorism in India and human rights, ये पुस्तक भी आई थी हाल ही में। सो ये तीनों ही पुस्तकें रिसेंटली लॉन्च हुई हैं, आपको याद रखना है। नेक्स्ट अगर बात की जाए यहाँ पर जो है हाल ही में किस अमेरिकी कंपनी ने जो है भारत को छोड़ दिया है, यहाँ पर बहुत बड़ा स्टेप ले लिया है। किस अमेरिकी कंपनी ने जो है भारत को छोड़ दिया, ये है फोर्ड मोटर्स, ठीक है ना। जो फोर्ड की कार जाती थी, जो मेड इन इंडिया की बोलते थे, उन्होंने जो है अपनी फोर्ड को जो है इंडिया में मैन्युफैक्चरिंग करना बंद कर दिया। ऐसा नहीं है कि फोर्ड की कार अब इंडिया में नहीं मिलेगी, मिल पाएगी, लेकिन अभी यहाँ पर मेड इन इंडिया की फोर्ड कारें नहीं मिलेगी। फोर्ड ने इंडिया को जो छोड़ दिया है ऑफिशियली रूप से, इंपॉर्टेंट याद रखना है। वैसे फोर्ड जो है एक यूएस बेस्ड कंपनी है, 1903 में स्थापना हुई थी, बहुत सौ से भी ज़्यादा साल पुरानी है, लेकिन इंपॉर्टेंट याद रखना है ये जो है फोर्ड ने अभी इंडिया को छोड़ दिया है रिसेंटली, बहुत इंपॉर्टेंट याद रखना इसका नाम, ठीक है ना। वैसे हार्ले डेविडसन ये भी कहाँ की है, यूएस की मिलेगी आपको, एंड टेस्ला मोटर्स ये भी यूएस की मिलेगी, एलोन मस्क की। टोयोटा कहाँ की है, जापान की है। मारुति सुजुकी ये अपनी इंडिया की है, जिसने बहुत बड़े इंडियन कार मार्केट को कैप्चर कर रखा है मारुति सुजुकी को। बाकी टोयोटा वगैरह भी काफ़ी ज़्यादा चलती है, महिंद्रा हो गई, बहुत सारी हैं, ठीक है ना। लेकिन आपको फोर्ड याद रखना, इसने भी भारत को छोड़ दिया है। नेक्स्ट अगर बात करें विश्व बांस दिवस कब मनाया जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है वर्ल्ड बैम्बू डे। तो वर्ल्ड बैम्बू डे कब मनाया जाता है, 18 सितंबर को मनाते हैं वर्ल्ड बैम्बू डे। वैसे ये कुछ दिनों पहले जो है इंपॉर्टेंट डे मनाए गए। 14 सितंबर को हिंदी दिवस था, ठीक है ना, वो भी आपको याद रखना है। 15 सितंबर को इंजीनियर डे था एंड लोकतंत्र दिवस भी था, ठीक है ना, विश्व लोकतंत्र दिवस, ठीक है ना, वो भी याद रखना। 16 सितंबर को कौन सा डे था, ओजोन वाला डे था। एंड ये अभी 18 सितंबर को विश्व बांस डे दिवस या फिर वर्ल्ड बैम्बू डे, ये दोनों डे आपको मतलब ये डे इंपॉर्टेंट याद रखना। बाकी 18 सितंबर को कुछ और डे मनाते हैं, वो हम लोग अभी जानते हैं। 18 सितंबर को विश्व बांस दिवस मैंने बता दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है विश्व जल निगरानी दिवस यानी कि वर्ल्ड वाटर मॉनिटरिंग डे। वैसे विश्व जल दिवस तो आप सभी को पता है कब मनाते हैं, 22 मार्च को मनाते हैं। तो इसीलिए क्वेश्चन एग्जामिनर ये पूछेगा और आप 22 मार्च पे तुक्का लगा के आ जाओगे। विश्व जल निगरानी दिवस जो है ना ये 2003 से शुरू हुआ है और ये मनाया जाता है हर साल 18 सितंबर को, इंपॉर्टेंट याद रखना है। जबकि विश्व बांस दिवस 2009 से मनाना शुरू हुआ, इंपॉर्टेंट याद रखना है। इसके लिए भी वर्ल्ड बैम्बू ऑर्गेनाइजेशन बना हुआ है, जिसका हेडक्वार्टर्स मिलेंगे आपको जर्मनी में, इंपॉर्टेंट याद रखना है। एंड ये सब जो है ये डे ऑर्गेनाइज कराते हैं।
वैसे नेक्स्ट अगर बात की जाए कुछ और दिवस था, विश्व तटीय सफाई दिवस था और एक और था अंतर्राष्ट्रीय रेड पांडा दिवस। हालांकि ये दोनों दिवस 18 सितंबर को फिक्स नहीं है, हालांकि सितंबर के तीसरे शनिवार को मनाते हैं ये दोनों दिवस। तो याद रखना विश्व तटीय सफाई दिवस 2021 में पूछ लेगी कब मनाया गया तो तो 18 सितंबर फिक्स है, लेकिन कब मनाते हैं वैसे तो आपको याद रखना नॉलेज के लिए कि तीसरे शनिवार को मनाते हैं और अंतर्राष्ट्रीय रेड पांडा दिवस भी मनाते हैं। नेक्स्ट अगर बात की जाए यहाँ पर जो है हाल ही में 2022 शीतकालीन ओलंपिक और पैरालंपिक का मोटो लॉन्च कर दिया गया है, ये कहाँ पर होगा? अच्छा 2022 में शीतकालीन ओलंपिक और शीतकालीन पैरालंपिक कहाँ पर होंगे? चाइना के बीजिंग में होंगे, ठीक है ना। वैसे बीजिंग आपको क्यों याद रखना है, 2008 में बीजिंग ने जो है अगर बात की जाए तो यहाँ पर ओलंपिक को भी होस्ट किया था, जहाँ पर अभिनव बिंद्रा ने जो है गोल्ड मेडल जीता था। उनके बाद अभी टोक्यो में जीता है नेक्स्ट गोल्ड मेडल। तो शीतकालीन ओलंपिक खेल जो है यहाँ पर बीजिंग में आयोजित किए जाएंगे, जिनके लिए मोटो लॉन्च हो चुका है। अभी कुछ ही दिन पहले मैंने आपको बताया था कि जो बीजिंग शीतकालीन ओलंपिक हो गए वहाँ पर उत्तर कोरिया को जो है ऑफिशियली रूप से बैन लगा दिया है आईओसी ने, लेकिन अभी जो है इसका मोटो भी लॉन्च हुआ, together for a shared future, ये होगा इसका मोटो, बहुत इंपॉर्टेंट याद रखना है, together for a shared future, ये होगा शीतकालीन ओलंपिक और पैरालंपिक का मोटो, इंपॉर्टेंट याद रखना। वैसे अभी जो टोक्यो ओलंपिक एंड पैरालंपिक हुए इन पे तीन वीडियो मैंने बनाए हैं, तीन नहीं चार वीडियो बनाए हैं, ठीक है ना। तीन वीडियो तो आपको EXAM TAK चैनल पर मिलेगी और दूसरा जो एमसीक्यूज फॉर्मेट का सभी का कंबाइंड वीडियो है वो आपको EXAM TAK 2.0 पर मिलेगा, जरूर से जाकर देख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, आपके क्वेश्चंस बनेंगे। अभी जो राजस्थान पुलिस एसआई का जो एग्जाम होता ना उसमें एक एक शिफ्ट में चार से पाँच क्वेश्चन बने थे, हालांकि वो जो है थोड़ा ओल्ड पेपर थे, आने वाले एक दो साल में तो बहुत सारे बनेंगे टोक्यो ओलंपिक पैरालंपिक से। नेक्स्ट अगर बात की यहाँ पर जो है हाल ही में किसने अपने विकास अधिकारियों के लिए प्रगति ऐप लॉन्च किया, तो प्रगति ऐप अभी किसने लॉन्च किया है? एलआईसी ने लॉन्च किया है, अपने जो भी विकास एजेंट जो अधिकारी हैं उनके लिए लॉन्च किया है। अच्छा एलआईसी के बारे में क्या याद रखना, आनंदा ऐप हाल ही में लॉन्च किया था अपने एजेंटों के लिए, आनंदा ऐप वो भी एलआईसी ने लॉन्च किया था। और अभी जो है ये प्रगति ऐप भी लॉन्च किया है एलआईसी ने। एलआईसी की अगर बात करें, लाइफ कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया, ये इसकी फुल फॉर्म है। 1956 में इसकी स्थापना हुई थी, मुंबई में इसका हेडक्वार्टर मिलेगा और एम आर कुमार जो है ना ये इसके प्रेजेंट टाइम में चेयरमैन है, ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है। नेक्स्ट अगर बात की जाए तो यही थे आज के सभी के सभी क्वेश्चन जो भी मैंने आपको एक्सप्लेन किया है, ये थे आज के क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट है सभी के सभी क्वेश्चन। अब अगर बात की टाइम मैगजीन ने टॉप हंड्रेड सूची में जो है किस किन भारतीयों को शामिल किया, इनका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखिए। अब अभी जो है मैं आपको बता दूं कल के भी कुछ क्वेश्चन थे जो मैंने आज की इस वीडियो में ले लिए हैं, बाकी कुछ और होंगे वो कल के वीडियो में करवा लेंगे। जो भी इंपॉर्टेंट रहेंगे वो मैं आपको डेली बेसिस पे करवाता रहूँगा। कभी एक दो दिन में जो है कल जो है मैं वीडियो डालना चाहता था बट इमीडिएटली नहीं डाल पाया किसी रीज़न से, सो ये आपको याद रखना। टाइम हंड्रेड सूची में कौन से भारतीय शामिल हुए हैं इनका नाम कमेंट बॉक्स में लिख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये तीन भारतीय हैं। तो यही था आज का वीडियो, इस वीडियो को आप शेयर करने लेना चाहिए आप लोगों को। बाकी टेस्ट सीरीज़ के लिए आप लोग परीक्षा ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। तो यही था आज का वीडियो। जय हिंद, जय भारत।